इस्तीफा दे देंगे पलिटिकल एनालिस्ट बहुत स्वागत है आपका चर्चा में गोविन ठाकिरूर मेरे सायोगी अडिटर नेशनल अफियर आपका बहुत स्वागत है एक मिश्रा जी तमाम अटकलें संभावनाएं सब कुछ अब सामने आ गई है ने देखे मासूम जी मैं आपको बताओं भाई गति साफ शेशुंदर केरी अगर कोर्ट का इंटर्वेनेशन नहीं हुआ होता यहां पर एक बहुत स्टेटिक मूव्मेंट हुई है कॉंग्रेस और जेडियस के दौरा जो यह कोर्ट में चले गए अगर कोर्ट का इंटर्वेनेशन नहीं हुआ होता तो मैं बोल सकता हूँ कि BJP वाले जो थे वो कहीं न कहीं करके यह अपनी सरकार बना लेते पंदरे दिन का टाइम बहुत सफिसियंट होता है दूसरी चीज़ है कि यह मैटर इतना ज्यादा हाइलाइट हो गया था और इसके जो आप यह देखेंगे क्रिया प्रत्रिया जो शुरू होती है बिहार में भी शुरू हो गया गोवा में भी शुरू हो गया डिमांड उसी लॉजिक के बेस पे तो इन्हों ने BJP ने यह डि करेंगे लेकिन यहां पर वाकही में मैं यह बोलना चाहूंगा कि यह ना BJP या JDS Congress की किसी की हार जीत नहीं है यह लोक तंत्र की जीत है यह नयाय तंत्र की जीत है सूप्रीम कोर्ट को मैं इसमें बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहूंगा कि पूरी दुनिया का जो विश चीन परंपरा रही है राजनीत से हट करके अगर इसको जरा देखा जाया तो सबसे महत पूर्ड यह है कि जो हमारी परंपरा रही है नयाय के लिए किसी को भी नयाय अगर चाहिए तो रात को बारे बजे भी यहां पर दरवाजे खुले रहते हैं यह बहुत अच्छी अगर रही है और एक बात किसी की हार गीत नहीं है लेकिन भारतिय जनता पार्टी का जो थिंक टैंक है उसको सोचने की जरूरत है बहुत जल्दबाजी में उठाया का दम था तमाम सारी बाते जैसे आप बताए इसमें थिंक टैंक को सोचने की यह चीज है कि जो यह टोटल पर थोड़ी सी रोख लगी है मिश्रा जी जिस सरीचे की राजनीती फिलहाल चल रही है उस पर चर्चा बेमानी हो गई है इंजिनों बात सिर्फ यह हो रही है कि जो जीत गया जो सरकार बना गया वही सिकंदर है लेकिन जिस तरीके की प्रक्रिया को जहलना पड़ा है यहा सरकार मनाएं इस पे कहीं न कहीं जाकर के रोख लगनी चाहिए थी और पॉलिटिकल पार्टियां चुकि मैं बोल सकता हूं कि उनके अंदर सायद इथिक्स बचा नहीं रहा अब देखे अब वो इथिक्स नहीं रहा जहां पे अटल वियारी बाच्पई जी ने सदन में बोल दिया था कि जो है मैं किसी भी तरीके से अपने इथिकल अप्रोच अपने विस्वासों के साथ मैं दोखा नहीं करूँगा सरकार गिर जाए तो गिर जाए ये वहीं भारती जनता पार्टी है जस एक पीड़ी पहले आप देखे पूर परदान मंतरी का ये विश्वास था और आज की डेट में जो भारती जनता पार्टी है उनके एथिक्स में कितना भाध करेंगी तो राजनिती में आज के दिनों में एकर नहतिक्ता को लेके बैठते हैं तो बहुत सारे मुद्धे हमारे से छूड जाएंगे क्योंकि नहतिक्ता में बहुत नेपत्थ में जा चुकी है सवाल वही यजी उरप्पा ने विधान सभा के पडल पे रखा मिश्रा जी नहीं देखिए माशुम जी मैं बताऊंगा अगर भारती जनता पार्टी का एक बड़ा खास करेक्टरिस्टिक है आप देखें इनके हर स्टेटजी में एक इलिमेंट होता है बड़ा प्रॉमिनेंट वो सर्प्राइज है या स्टांस का कि अल अफ सडन इसको बित्प्रीज भ लगातार पिछडती गई अब की बार मुझे लगता है कि माननी सुप्रीम कोर्ट ने ये इलिमेंट ऐसे अच्छे तरीके से यूज किया कि भाश्पाजी जितनी प्लानिंग थी वो धरी की धरी रह गई इनको टाइम भी नहीं मिला और जो प्रोविजन सुप्रीम कोर्ट सिंव्धे श्रयक्रा है कि इनको पर्टी जो स्वक्षणदता है वह खतम और उन्होंने पिर के जब गई है जो लगातार वह ड़हा रहा रहते थे वहार रहते मेरे ख्याल से, आगर माननी सुप्रीम कोर्ट मांनी आता और ऑर राजनयतिक तरीके से चलता, तो मुझे लगत कि चानक की चानक की नितिक कहा जाता था कामिस साब बहुत वरी चानक है किसी ने तरह से वो सरकार बना ही लेंगे हम लोग भी विश्वास कर रहे थे आरे बीजेपी हैं यह यह उस वक्त भी मैंने बोला था कि सुप्रीम कोट के उसके बाद की प्रॉब्लम हो जायागा कि कितनी authenticity के साथ वो सारी बाते सारी संभावनाओं पर इस पैनल ने चर्चार की थे एक एक बिंदू को समझाया गया था कि कैसे भार्तिय जुनता पार्टी की मुश्किल बढ़ सकती है करनाटक की पॉलिटिक्स में कॉंग्रेस बहुत जादा स्मार्ट रही जिस तरीके से कार्ड खेले गए और जिस तरीके से वोटिंग के तुरंत बाद दुआला नेता वहार रवाना कर दिये गए थे और उनकी नजर थी पलपल की गतिविधी पे प्लैनिंग होती रही उसका सरब देख रहा है मिश्रा जी देखिए मौसूम जी मैं आपको बताऊं हाला कि गुजरात इलेक्शन जब हुआ था और गुजरात इनका गड़ था केवल साताइट सीटों से इन्होंने मार्जिनल विक्ट्री ली थी आप ही के चैनल पर मैंने एक इंटर्विव दिया था उसका टैटिल भी मैंने यही रखा था खुलना शुरू होजाता है, धीला होना शुरू होजाता है आपका जो अट्रेक्शन होता है किसी पार्टी का चूकि बहुत सारी चीजों को आप पूरा कर नहीं पाते हो यही चीज यहां पर दिख रही हुए हम बने रहेंगे चर्चा में अपडेट्स आपको देते रहेंगे फिलहाल इस चर्चा को यही रोकते हैं अपको यही रोकते हैं